कि आज ये जो रिबांड मागी गई है ED के द्वारा ये निरर्थक प्रयास है इसका कोई आधार नहीं है इस पूरे मामले का ना कोई सिर है ना पैर है बेचारी ED इतनी भोली थी उसको कुछ भी मालूम नहीं था अरेंदर मोदी जी आपको पूरा देश देख रहा है कि तुम्हारे अत्याचार को तुम्हारे जुर्म को तुम्हारी ताना साही को तुम्हारी गुंडागर्दी को सारा देश देख रहा है आपने उस मनिस सौधिया के साथ आतंक वादियों जैसा बेवहर किया ये देश इस गई है इडी के द्वारा ये निरथक प्रयास है इसका कोई आधार नहीं है इडी ने साथ दिन की रिमांड मांगी थी पास दिन की रिमांड स्विक्रित की गई है जैसा हम लोग पहले दिन से कह रहे हैं राजनितिक द्वेस के कारण ये पूरा मामला दिल्ली की सरकार को बदराम करने के लिए दिल्ली के सिख्षा मौडल को डिरेल करने के लिए दिल्ली के लोगों ने आम आदमी पार्टी को जिता क्यूं दिया सरकार क्यूं बनवादी इसकी सजा देने के लिए मनीश सिसोधिया और सतेन जैन को जेल में रखा गया है इस पूरे मामले का न कोई सिर है न पैर है कहते मनीश सिसोधिया ने भरस्टाचार कर दिया 14 धंटे सीब्याई की छापे मारी हुई घर खोट डाला कुछ नहीं मिला गाउं में चापे मारी की कुछ नहीं मिला दफ्तर में चापे मारी की कुछ नहीं मिला बैंक के लॉकर को चेक किया कुछ नहीं मिला सी वियाई ने लोगों के गवाही ली और गवाही लेकर पहली चार सीट दाखिल की मनिस्स सौदिया का नाम नहीं ग्मारा चार सीट दाखिल की उसमें भी लोगों के गवाह के आधार पर चार सीट दाखिल की गए उसमें भी मनिस्स सौदिया का नाम नहीं लेकिन जबरन अपने आखा के कहने पर सी बियाई ने मनिस्स सौधिया को गिरिफतार किया पहले सी बियाई ने रिमान ली सी बियाई की रिमान जब पूरी हो रही थी तो दस महीने तक हिंदुस्तान की सबसे तेज तर्रार कही जाने वाली एजन्सी एडी उस एडी बेचारी को कुछ पता नहीं था बेचारी एडी इतनी भोली थी उसको कुछ भी मालूम नहीं था अचानक रात हो रात जब मनिस्स सौधिया की सी बियाई के मामले में जमानत की आचिका की सुनवाई होनी थी उसके एक दिन पहले एडी आती है वो कहती है हमको पूस्ताच करनी है मैं रिमान दो साथ दिन की रिमान ले लिए पूस्ताच कर लिए फिर आगे अभी और पूस्ताच करनी है रिमान दो आधनी नरेंद्र मोदी जी आपको पूरा देश देख रहा है एक ऐसा व्यक्ति जिसने दिल्ली के लाखों बच्चों को अच्छी सिक्षा देने के लिए अपना सब कुछ समर्पित कर दिया दिन रात मेहनत की जिन सरकारी स्कूलों में मकडी के जाने लगे रहते थे उनको एर कंडिसन कमरों में तबदील किया छे साल से लगातार इंटर का रिजल्ट सरकारी स्कूलों का प्राइवेट स्कूलों से बहतरी नाया बच्चे आयाइटी में सेलेक्ट हुए पूरी दुनिया में एक सिख्षा मॉडल को प्रचलित किया आपने उस मनिस सौधिया के साथ आतंक वादियों जैसा बेवहर किया ये देश इस बात को भूलेगा नहीं में बारा बारा दिन की रिमार्ड एड़ी की दस ड़ीन की रिमार्ड सी बीआई की कभी आपने सुना ऐसा आतंक वादियों के साथ भी वेवहर नहीं किया जाता जैसा मनिस सिसौधिया के सथ वेवहर किया जा जबकि कुछ नहीं निकला ध्रस्ट अचार कीए होते तो कुस तो सोना निकलता है संपत्ति निकलती ही पैसा निकलता है कहाँ चला गया तो इसलिए मैं यही कहना चाहूँगा भाज़पाईयों को कि तुम्हारे अत्याचार को, तुम्हारे जुन्म को, तुम्हारी ताना साही को, तुम्हारी गुंडागर्दी को जाच एजन्सियों के दुरुपयोग को सारा देश देख रहा है और मोदी जी आपको इस देश की जनता ने देश का प्रधानमंत्री बनाया आप अपने उस पद का इस्तेमाल मनिस्स सौधिया जैसे लोगों को प्रतालित करने में उनके उपर अत्याचार करने में उनके साथ आतंक वादियों जैसा बेवहार करने में लगा रहे हैं समय आने पर देश की जनता आपको जवाब देगी